Dear student, you are most welcome to our educational channel Mechanical Pandit और मैं आपके प्यारे Pandey Sir. आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वह डिस्कशन में कि ये summary of method to solve vibration problem. Mechanical vibration में हम लोगों ने बताया था और हम लोगों ने पढ़ा था, ऐसा कहें सही शब्द में तो Mechanical Vibration के जो है तीन इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स थे, क्या? स्प्रिंग और मास और यहाँ पे डैम्पर। ठीक है, अब हमने ये भी बताया था कि जो डैम्पर है आपका, ठीक है ना, या स्प्रिंग है या मास है, तो स्प्रिंग जो है डिफाइन होता है स्प्रिंग कांस्टेंट से या स्प्रिंग स्टिफनेस से, और ये डिफाइन होता है डैम्पिंग कोफिशिएंट से, और ये डिफाइन होता है मास से, ठीक है ना, किससे, सॉरी एक्सेलरेशन से। ठीक है, तो अब इसके ऊपर जब फोर्स हम निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा, फोर्स निकालेंगे तो यहाँ पे कौन सा फोर्स लगेगा आपका, स्प्रिंग फोर्स जिसको kx बोलते हैं। यहाँ जो फोर्स लगेगा cx dot, x dot क्या है, velocity, damping coefficient into velocity, और यहाँ पे क्या होता है mass into acceleration, that means की x double dot. ठीक है, तो ये जो है आपका क्या था, Mechanical Vibration. अब इनमें different value, different conditions, different चीजें दी हुई होंगी, तो इसके न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने के कौन कौन से तरीके हैं, तो इन तरीकों को हम लोगों ने डिस्कस किया था और उसी को आज थोड़ा और डिटेल में डिस्कस करेंगे। जस्ट एक समरी, हमने 5-6 मेथड डिस्कस किए थे। सबसे पहले न्यूटन मेथड, अब ये थोड़ा सा पढ़ेंगे हम न्यूटन मेथड को भी, ठीक है ना, कि क्या होता है न्यूटन मेथड, कैसे अप्लाई करते हैं। ठीक है, उसके बाद एक डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल होता है, उस मेथड से भी आप वाइब्रेशन के प्रॉब्लम को, ये बेसिकली फंडामेंटल है, ध्यान दीजिएगा, these are the fundamental aspects of the vibration, nothing else. उसके बाद एक तीसरा मेथड बताए थे न्यूमेरिकल एनालिसिस मेथड, जिसको कि फिनाइट एलिमेंट मेथड भी बोलते हैं, और ये हमारे सिलेबस में नहीं है तो इसको हम छोड़ देंगे, नहीं पढ़ेंगे। इसके अलावा एक मेथड होता है एनालोगस मेथड, ये भी हमारे उसमें नहीं है, ठीक है ना, सिलेबस में, तो इसको भी हम छोड़ देंगे। उसके बाद मेथड होता है एनर्जी मेथड, जिसको देखेंगे, और उसके बाद रिले मेथड, उसके बाद इक्विलिब्रियम मेथड। तो ये सारे मेथड्स को हम आज सॉल्व भी करेंगे, देखेंगे कि कैसे इसके मेथड्स को सॉल्व कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहला मेथड जो है दोस्त, वो क्या है, न्यूटन्स मेथड। अब न्यूटन मेथड्स क्या होता है, इसको थोड़ा सा समझना है और सॉल्व करना है। सबसे पहला जो मेथड है हमारा न्यूटन्स मेथड।
इसके ऊपर एक लेक्चर ऑलरेडी हम देख चुके हैं, इसीलिए हमने ये सीधा दिखा दिया। इसके डिस्क्रिप्शन में, इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम इसकी लिंक डाल देंगे, ठीक है। तो ये न्यूटन्स मेथड, और मैं चूंकि बार बार बोलते भी रहता हूं कि जब भी आप हमारे चैनल पे आते हैं, हमारे मतलब आपका अपना प्यारा सा चैनल जब आते हैं तो इसमें प्लेलिस्ट में जाइए और Mechanical Vibration जो सब्जेक्ट है, Mechanical Vibration के प्लेलिस्ट में आप जाइए, वहाँ पे ये सारे सीक्वेंस में आपको मिलेंगे। यदि कोई टॉपिक नहीं मिलता है तो आप मुझे बता दीजिए, I will try to arrange those video, I will make that video and will upload very soon as far as it will be possible. तो एनीवे आइए न्यूटन Methods में। तो न्यूटन मेथड क्या कहता है कि कोई भी वाइब्रेटिंग एलिमेंट है, समझिएगा यही वाइब्रेटिंग एलिमेंट था ना, इस वाइब्रेटिंग एलिमेंट में जो आपका जो है इनर्शिया फोर्स जो होगा, जिसको डिस्टर्बिंग फोर्स बोलते हैं, that will be equal to restoring force. कोई जरूरी नहीं कि हमेशा आपका जो है डैम्पर हो। मान लीजिए दो कंडीशन हो सकता है कि डैम्पर हो और डैम्पर नहीं हो। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे सिर्फ अभी स्प्रिंग है, ठीक ना, ये क्या है, मास है, ठीक है। अब ये मास है, ये स्प्रिंग है, तो हमने बताया आपको कि यहाँ के एक्स लगेगा और यहाँ क्या लगेगा, MA double dot, ठीक है। तो न्यूटन्स मेथड क्या बोलता है कि total inertia force will be equal to the restoring force. क्या ऐसे inertia force will be equal to the inertia force will be equal to the total restoring force, ठीक है। अब इनर्शिया फोर्स क्या है दोस्त, ठीक ना, इनर्शिया फोर्स, ये आपका इनर्शिया फोर्स हो गया मास इनटू एक्सेलरेशन, ठीक ना, और सॉरी एक्सेलरेशन को यहाँ पे एक्स डबल डॉट लिखते हैं, ध्यान रखिएगा। रीस्टोरिंग फोर्स क्या है, टोटल स्प्रिंग फोर्स यहाँ पे है, that means की के एक्स, ठीक ना। के एक्स मतलब क्या हो गया, इसको जब आप निकालेंगे तो m x double dot equal to minus k x आएगा। रिस्टोरिंग फोर्स मतलब ये ऊपर की तरफ जा रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, रीस्टोर कर रहा है, अपने तरफ खींच रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, माइनस के एक्स। इसको जब आप निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, m x double dot plus k x equal to 0, ठीक है ना। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर यदि x को आप जो है ए साइन ओमेगा टी मान लेते हैं, ए क्या है, एम्पलीट्यूड कि मैक्सिमम में कितना नीचे जा सकता है, ओमेगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी, टी क्या हो गया, टाइम पीरियड। तो x dot क्या हो जाएगा, a omega cos omega t, और x double dot क्या हो जाएगा, minus a omega square sine omega t, ठीक है। अब देखिए तो m x double dot को m एक्स डबल डॉट को क्या लिखेंगे, minus A omega square sine theta minus A omega square sine omega t और प्लस के एक्स की जगह क्या है, A sine omega t equal to 0। यहाँ पे देखिए तो ए साइन ओमेगा टी को कॉमन ले सकते हैं क्या, तो इधर क्या बच जाएगा, minus m omega square plus k equal to 0। देखिए A sine omega t can not be 0, ये जीरो नहीं हो सकता है, और जो है ये जीरो नहीं हो सकता है तो इसको जीरो होना पड़ेगा, तो ये minus m omega square plus k equal to 0, ये ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, के बाई एम, और फाइनली ओमेगा इक्वल टू क्या हो जाएगा, square root k by m। या नॉर्मल फ्रीक्वेंसी आप निकालते हैं तो 1/2 pi square root k by m, क्योंकि एफ इक्वल टू क्या होता है, W by 2 पाई, और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं पर साइकिल या पर सेकेंड, और ये क्या होता है रेडियन पर सेकेंड, और ये क्या हो जाएगा पर सेकेंड या हर्ट्ज। ठीक है, तो ये आपका फ्रीक्वेंसी निकल गया। तो ये न्यूटन मेथड है। अब बोलिएगा कि सर ऐसा नहीं है, सिर्फ स्प्रिंग के साथ तो डैम्पर भी लगा है, तो देखिए इसी फार्मूला से आप निकाल सकते हैं। ये जो है स्प्रिंग हो गया आपका, और ये आपका मास लगा हुआ है, और इसमें अब डैम्पर भी आपने क्या किया, लगा दिया। ठीक है दोस्तों, अब ये स्प्रिंग फोर्स मतलब कि क्या, के, और ये सी डैम्पिंग कोफिशिएंट, और ये m x double dot sorry mass, तो ये फोर्स कितना हो गया एम एक्स डबल डॉट, यहाँ पे फोर्स कितना हो जाएगा के एक्स, और यहाँ पे फोर्स क्या हो जाएगा सी एक्स डॉट। तो अब यहाँ पर यदि आप निकालेंगे क्या inertia force equal to sum of restoring force, तो यहाँ पर आप निकाल सकते हैं इनर्शिया फोर्स क्या है, m x double dot equal to sum of, ठीक है ना, रिस्टोरिंग फोर्स, that means की minus k x minus c x dot. ठीक है, इसको आप निकालेंगे तो एम एक्स डबल डॉट अब प्लस में आ जाएगा k x plus c x dot equal to 0। इसको अच्छे से लिखेंगे तो m x double dot plus c x dot plus k x equal to 0। और यही जो है आगे चल करके हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन बनाएंगे, इसकी भी फ्रीक्वेंसी आप निकालना सीखेंगे। ठीक है ना, आगे के चैप्टर में यहाँ पर नहीं है क्योंकि ये fundamental aspects of the vibration पढ़ा रहे हैं, यहाँ इसकी जरूरत नहीं है। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं, नहीं डाउट है तो आगे हम बढ़ें। ठीक है, अब इसके आगे जो है हमने आपको दूसरा टॉपिक क्या बताया था, एक तो न्यूटन मेथड पहला, दूसरा मेथड क्या है डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल। ठीक है, डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल क्या कहता है, थोड़ा देख लें कि डी एलम्बर्ट्स साहब क्या कह रहे हैं, ठीक है ना, डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल, ठीक है। अब डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल क्या कहता है कि बेसिकली ए डायनामिक सिस्टम को इक्विवेलेंट स्टेटिक सिस्टम में कन्वर्ट करता है, ठीक है ना, कि ए डायनामिक सिस्टम में ही जनरली लगा होता है, इसीलिए आप डायनामिक्स ऑफ मशीन में पढ़े होंगे डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल, ठीक है ना। तो basically D'Alembert's principle is applied where dynamic system is to be converted into equivalent static equilibrium, equivalent static system, equivalent static system में जब कन्वर्ट करते हैं तब जो है इसकी जरूरत पड़ती है, किसकी, डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल की भी, ठीक है। और ये भी वही कहता है कि यहाँ पर जो रीस्टोरिंग फोर्स होगा न्यूटन मेथड में जो बताए थे कि that will be directed towards the inertia force, ठीक है, that means the reverse direction, in the reverse direction, that means कि रिवर्स इनर्शिया फोर्स, ये कहता है कि reversed inertia force will be equal to, ठीक है ना, reverse inertia force will be equal to restoring force, restoring force, या इसी को ऐसे भी आप लिख सकते हैं कि reversed inertia force plus sum of restoring force will be zero, ये आप लिख सकते हैं, ठीक है। क्या हो जाएगा, ये डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल हो गया, ठीक है। That means कि m x double dot plus k x equal to zero, equation वही का वही रहा, ठीक ना। तो आप कोई भी मेथड लगाएंगे इक्वेशन थोड़े ही आप चेंज कर देंगे, इक्वेशन वही का वही आएगा, ठीक है। उसके बाद ध्यान दीजिए आपका न्यूटन मेथड्स हो गया, ठीक है ना, डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल हमने आपको बताया कि numerical analysis and analogous method अपने सिलेबस में नहीं है। अब बात आती है किसकी, एनर्जी मेथड्स की, ठीक ना। तो अब एनर्जी मेथड्स थोड़ा सा समझ लीजिए दोस्तों। एनर्जी मेथड्स में क्या होता है कि यही आपका स्प्रिंग और मास है। इस एनर्जी मेथड ये कहता है कि total energy in the system will be constant. और आप बचपन में पढ़े भी हैं इस एनर्जी मेथड का छोटा सा रूप कि दुनिया में ना ही एनर्जी को क्रिएट कर सकते हैं और ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, that will remain constant. Total energy से क्या मतलब है, यहाँ दो ही एनर्जी है, मास की जो वेलोसिटी होगी तो इसकी काइनेटिक एनर्जी होगी, और जब स्प्रिंग डिफ्लेक्ट होगा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी होगी, that means की काइनेटिक एनर्जी टोटल और total potential energy will be always constant. अब काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम we square, तो हाफ एम we x dot का square plus half k x square, potential energy of the spring will be constant. दोनों साइड हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इसको आप ब्रेक करेंगे तो m2 x double dot हो जाएगा k और यहाँ पे 2x हो जाएगा। फिर यहाँ पर आप डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है ना, इसको 2 2 सब कैंसिल हो गया, कैंसिल करके यहाँ पे आप निकाल दिए, ठीक है ना। और यहाँ पर ये x, x dot x double dot का वैल्यू अभी हमने जो समझाया था उसको आपने रख दिया। तो एनर्जी मेथड में यही ए साइन ओमेगा टी अभी हम बताए थे कि जीरो नहीं हो सकता है, तो इसको जीरो होना पड़ेगा, ठीक है, होना पड़ेगा, ठीक है। अब होना पड़ेगा तो ये हो गया, ये देखिए यहाँ पर ये जीरो हो गया, तो यही omega square root k by m निकल करके आ गया, ठीक है ना, फ्रीक्वेंसी सेम वही आ गया। उसी तरह से आप रिले मेथड, अब Rayleigh method is the basically extension of the energy method, ठीक है। एनर्जी मेथड का एक्सटेंशन कैसे, कि ये कहता है कि टोटल काइनेटिक एनर्जी और टोटल पोटेंशियल एनर्जी सेम होगा किसी भी सिस्टम को इक्विलिब्रियम में होने के लिए। बस हमने वही किया है, टोटल काइनेटिक एनर्जी और टोटल पोटेंशियल एनर्जी को इक्वेट कर दिया है। देख लीजिए दोनों साइड कैंसिल करेंगे तो m omega square equal to k आ गया, omega equal to square root k by m आ गया। अब बताइए इसमें कहाँ दिक्कत है, कहीं डाउट हो, कहीं कुछ हो, ठीक है ना। लास्ट एक जो है हमारा जो मेथड था वह था इक्विलिब्रियम मेथड। इक्विलिब्रियम मेथड भी अभी हमने समझाया है कि इसमें स्प्रिंग और मास हो तो स्प्रिंग फोर्स और ये इनर्शिया फोर्स इक्वल होगा, लेकिन इसके ऊपर जब आप फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, क्या है, फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है ना, दो होता है, ठीक है ना, एक फोर्स जनरेट होता है और एक आप अप्लाई करते हैं, तो ये अप्लाइड फोर्स है बेसिकली, ध्यान रखिएगा, फोर्स ऑफ एक्साइटेशन भी बोलते हैं, ठीक है। इसी को हम लोग हार्मोनिकली एक्साइटेड वाइब्रेशन भी बोलेंगे, ठीक है ना, और आगे हम लोग पढ़ेंगे भी। तो ये फोर्स स्प्रिंग फोर्स, ध्यान दीजिएगा, ये क्या हो गया आपका डैम्पिंग फोर्स, डैम्पर, और ये क्या हो गया इनर्शिया फोर्स, और ये क्या हो गया अप्लाइड फोर्स। तो ये तीनों फोर्स जो सिस्टम का है that must be equal to the applied force, क्योंकि अप्लाइड फोर्स और इसमें डिफरेंस हो जाएगा, then the system will be in disturbance, that will not be in equilibrium. तो इक्विलिब्रियम होने के लिए applied force should be equal to the system force. तो ये जो है आपका रीस्टोरिंग फोर्स। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि कौन कौन से Methods हैं किसके लिए, to solve the vibration problem. Vibration के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कौन कौन सा हम लोग मेथड यूज कर सकते हैं।
तो इस तरह से हम लोगों ने ये मेथड देखा, न्यूटन्स, डी एलम्बर्ट्स, ये कभी याद रखिए, ये सब कभी वाइवा वगैरह में पूछा जाता है तो that will be useful. और numerical method, analogous method syllabus में नहीं है, एनर्जी, रिले और इक्विलिब्रियम, ये सारे मेथड्स हमने आपको एक एक करके बताए, ठीक है ना, थोड़ा सा देख भी लीजिए, ठीक है ना। ये हमने बताए कि जो है ये न्यूटन्स मेथड क्या होता है, inertia force equal to restoring force कैसे निकाले थे। फिर हमने ये निकाला क्या, यही स्प्रिंग फोर्स हमने समझाया कि जब डैम्पर होगा तो क्या होगा। फिर डी एलम्बर्ट्स प्रिंसिपल हमने आपको बता दिया, और ये हमने एनर्जी मेथड आपके लिए बता दिया, ठीक है ना। और ये जो है हमने रिले मेथड बता दिया, ठीक है ना, और इक्विलिब्रियम बता दिया। इस तरह से ये आपके पूरे 6-7 के साथ मेथड्स हमने डिस्कस कर दिए। अब इसके ऊपर हम लोग सॉल्व करेंगे क्या, न्यूमेरिकल, बहुत सारा न्यूमेरिकल, लेकिन सारे न्यूमेरिकल में आपको सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज पकड़ करके रखनी है, ठीक है ना, कुछ चीजें पकड़ करके रखनी चाहिए, उसमें एक तो ये इक्वेशन हो गया, याद रखिएगा, स्क्वायर रूट के बाई एम, ठीक है। और दूसरा कि काइनेटिक एनर्जी कैसे निकालते हैं और पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालते हैं, और ये तीन हो गया। चौथा सबसे इंपॉर्टेंट ये इक्वेशन, ठीक ना, इसी को आगे चल करके हम लोग बोलेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन, ठीक है। तो thank you all and be healthy, happy and keep smiling please. And also I request you to promote this channel because it is very new and it is only for you. Thank you very much.